दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं मिश्रित bhinno ko jod के बारे में, यानी mixed fractions के addition के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। आपके सामने यहाँ पर तीन mixed fractions दिए हैं, आपको इन्हें add krna है, मतलब तीन मिश्रित भिन्न दी गई है, आपको इन्हें जोड़ना है, जो कि है दो सही एक बटा तीन प्लस पाँच सही दो बटा चार प्लस एक सहित एक बटा तीन, आपको इन्हें जोड़ना पड़ेगा। तो यहाँ पर सबसे पहला रूल mathematics का कि मिश्रित भिन्न को सबसे पहले सरल भिन्न में बदलना पड़ेगा, यानी mixed fractions को इम्प्रॉपर में चेंज करना पड़ेगा। कैसे करेंगे चेंज, आइए देखते हैं। सबसे पहले मिश्रित भिन्न को देखिए जो कि है दो सही एक बटा तीन। तो हम यहाँ पर कैसे तोड़ते हैं मिश्रित भिन्न को सरल भिन्न में, देखिए नीचे वालों का तो गुणा कर दो, यानी तीन और दो का तो गुणा कर लिया जाए, तीन दूनी छः, और ऊपर वाले में जोड़ लो, छः और एक हो गए आपके सात। अब बटे में क्या आएगा, जो कि यहाँ बटे में तीन था वो ऐसा का ऐसा एज इट इज आ जाएगा, प्लस है तो प्लस लगा देते हैं। अब अगली जो मिश्रित भिन्न है उसे भी हमें सरल भिन्न में तोड़ना पड़ेगा। कैसे तोड़ेंगे, नीचे वालों का तो गुणा कर देंगे, चार का पाँच में गुणा कर लेते हैं, चार पंजे बीस, और जो आता है ना उसको ऊपर जोड़ लेते हैं, बीस और दो हो गए कितने, बाईस, बटे में जो चार है वैसा का वैसा ही, प्लस अब ये भी एक मिक्स्ड फ्रैक्शन है यानी मिश्रित भिन्न है, इसे भी इम्प्रॉपर में चेंज कर लो। तो नीचे वालों का गुणा यानी तीन एक कम तीन और ऊपर जोड़ लो, तीन और एक हो गए कितने, चार बटे में तीन। तो आपने तीनों मिश्रित भिन्नों को सरल भिन्नों में बदल लिया है, मतलब mixed fractions को आपने इम्प्रॉपर में चेंज कर लिया है। अब आपको कैसे जोड़ना है इन्हें, तो आपको नीचे वाले नंबर्स का एलसीएम लेना पड़ेगा, क्योंकि जो fractions होते हैं, जो भिन्न होती है, उनको आप आसानी से जोड़ नहीं सकते। आपको नीचे जो हर में नंबर्स लिखे हैं, जो डिनोमिनेटर्स लिखे हैं, तीन चार और तीन, ये जो नीचे अंक लिखे हैं इनका एलसीएम लेना पड़ेगा, यानी लघुत्तम समापवर्तक लेना पड़ेगा। तो हम यहाँ ले लेते हैं एलसीएम। किनका एलसीएम, नीचे वाले जो नंबर्स हैं डिनोमिनेटर्स का, तीन चार और तीन का एलसीएम, तीन कॉमा चार कॉमा तीन का एलसीएम ले रहे हैं। तो हम यहाँ पर कौन सा पहाड़ा लेंगे, देखिए सबसे पहले आप तीन का पहाड़ा ही ले लीजिए। तो तीन का पहाड़ा लेंगे तो तीन के पहाड़े में तीन आ गया एक बार में, कॉमा तीन के पहाड़े में चार तो आता नहीं है तो वैसा का वैसा ही लिखाएगा एज इट इज। तीन के पहाड़े में ये तीन आ गया कितनी बार में, एक बार में। अब आप देखिए कौन सा टेबल लेंगे, चार का पहाड़ा ही ले लीजिए। चार का पहाड़ा लेंगे तो देखिए ये एक जब भी आ जाता है तो ये एक तो एज इट इज चलता ही जाएगा, यानी एक को तो हम एक ही लिखेंगे। अब देखिए चार को चार से भाग दीजिए, चार के पहाड़े में चार आता है एक बार में, और मैंने आपको कहा था कि ये जो एक आ जाता है वो एज इट इज नीचे चलता जाता है, तो एक को हम एक लिख देते हैं। अब देखिए एक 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 आ गया, मतलब आपका एलसीएम खत्म हो गया। अब आप एलसीएम कैसे पता लगाओगे, कहाँ है आपका एलसीएम, तो जो ये आपने पहाड़े लिए हैं ना, इनका मल्टीप्लाई कर दीजिए। जो आपने टेबल लिए हैं इनका मल्टीप्लाई कर लीजिए, तीन और चार का गुणा कर लीजिए, वही आपका एलसीएम होगा। तीन गुणा चार कर लीजिए तो तीन चौक कितना होता है, बारह होता है। तो दोस्तों तीन चार और तीन का आपने एलसीएम लिया तो वो आ गया कितना, बारह। अब आपको यहाँ पर एक चीज़ ध्यान रखनी है, आपने एलसीएम लिया है तो आपको स्मार्ट वाला तरीका सॉल्व करना पड़ेगा। कैसा स्मार्ट वाला तरीका, देखिए आइए। आपको करना ये है, ये जो नीचे वाला अंक है इसका एलसीएम में भाग देना पड़ेगा। कैसे भाग दोगे, तीन के पहाड़े में बारह कितनी बार में आता है, तीन के पहाड़े में ये जो आपका एलसीएम आया ना बारह, ये कितनी बार में आता है, तो सर तीन के पहाड़े में बारह आता है चार बार में। उस चार का ऊपर वाले नंबर यानी सात में गुणा चार सत्ता अट्ठाईस। अगर अभी नहीं आया तो वापस से देख लीजिए, प्लस है तो हम प्लस लगा देते हैं। एक और बार देखिए, नीचे वाले जो नंबर है उसके टेबल में ये एलसीएम कितनी बार में आ रहा है, मतलब ये जो डिनोमिनेटर है उसके टेबल में ये एलसीएम कितनी बार में आ रहा है। तो चार के पहाड़े में बारह आ रहा है कितनी बार में, तीन बार में, और उस तीन का आपको ऊपर वाले नंबर में गुणा करना है, यानी बाईस और तीन का गुणा, तो बाईस तिया कितना होता है, छाछठ होता है, सिक्सटी सिक्स होता है। प्लस है तो प्लस लगा दिया। अब वापस से वही स्मार्ट वाला तरीका कि तीन के पहाड़े में बारह कितनी बार में आता है, तीन के पहाड़े में बारह आता है चार बार में, उस चार का ऊपर वाले नंबर में गुणा, जैसे तीन के पहाड़े में बारह आ गया चार बार में, उस चार का ऊपर वाले नंबर में गुणा, चार चौक सोलह। तो ये आपने एलसीएम करने के बाद ये स्मार्ट वाला तरीका आपने अप्लाई कर दिया। अब आपको सिंपली सा इन तीनों को प्लस कर लेना है, क्योंकि प्लस का साइन लगा है तो आप तीनों को जोड़ लोगे। जोड़ लेते हैं, चलो आठ और छः हो गए चौदह, चौदह और छः हो गए आपके बीस, बीस का शून्य हासिल का लगा देते हैं दो, तो दो और दो चार, चार और छः दस, दस और एक ग्यारह, यानी एक सौ दस आ गया इनको जोड़ने पर। अट्ठाईस, छाछठ और सोलह को जोड़ने पर एक सौ दस आ गया। बटे में क्या है, बारह है तो वैसा का वैसा ही। अब देखिए आप ध्यान दीजिए यहाँ पर ये बारह और एक सौ दस ये दोनों सम संख्याएं हैं, तो ये दो के पहाड़े से कट जाएंगी, तो इन्हें हम दो के पहाड़े से काटेंगे। दो के पहाड़े से पहले बारह को काटेंगे तो दो के पहाड़े में बारह आता है छः बार में, दो छंग बारह। और अब नीचे वाले को आपने दो के पहाड़े से काटा है तो ऊपर वाले को भी दो के ही पहाड़े से काटना, ठीक है। तो दो के पहाड़े में एक तो आता नहीं, तो हम इस संख्या को बढ़ा लेंगे, तो ये एक पे एक कितना हो गया, ग्यारह हो गया। तो दो के पहाड़े में ग्यारह नहीं आता, उससे छोटा क्या आता है, दस आता है, तो पाँच बार में आता है, दो पंजे दस, लेकिन यहाँ तो ग्यारह था तो एक बच गया। अब ये एक लगने से ये जो अगली संख्या है ये एक और ज़ीरो यानी कि दस हो गई है, ठीक है। तो दस कितने बार में आता है दो के पहाड़े में, तो वो आता है पाँच बार में, यानी हमने दो के पहाड़े से एक सौ दस और बारह को काटा तो पचपन बटे छः हमारा आंसर आ गया है, पचपन बटे छः। तो दोस्तों यही आपका आंसर होगा। क्यों? क्योंकि छः के पहाड़े में पचपन नहीं आता, तो यही हमारा फ्रैक्शन इनको जोड़ने पर आ जाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये कॉन्सेप्ट आपको बड़े अच्छे से क्लियर हो गया होगा। सबसे पहले आपको क्या करना है, मिश्रित भिन्नों को सरल भिन्न में बदल लेना है। उसके बाद आपको एलसीएम लेना है। क्यों? क्योंकि डिनोमिनेटर्स अगर अलग-अलग होंगे, देखो ना तीन चार और तीन डिनोमिनेटर्स अलग-अलग थे, तो हमें क्या करना पड़ा, एलसीएम मेथड करना पड़ी। एलसीएम मेथड ये होती है जहां पर आप लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल निकालते हो, ठीक है। उसके बाद तो आप बड़ी आसानी से स्मार्ट वाला तरीका लगाकर इस क्वेश्चन को कर लेंगे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूं ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन आप खुद से अब करने लग जाएंगे। और दोस्तों हाँ, वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को एक लाइक कर देना, प्यार भरा ज़रूर से एक कमेंट करना कि आपको ये वीडियो कैसे लगी और आगे भी आपको ऐसे बेसिक वीडियोस चाहिए या फिर नहीं चाहिए। और हाँ, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और Instagram पे फॉलो नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ज़रूर जाकर फॉलो कीजिए। Thank you so much video को पूरा देखने के लिए।